हाई फ्रेंड्स वेल्कम तो माई चैनल सेल्फ लर्निंग फ्रेंड्स यदि आपने अभी तक हमारे इस चैनल को सबिस्क्राइब नहीं क्या है जल्दी से इसे आप सबिस्क्राइब कब दीचिए क्योंकि मैं यहाँ पर लेकर आता हूँ आपके लिए टेली से रेलेटिड नए अपडेट्स और यदि फ्रेंड्स आपने अभी तक जितने भी मैंने इनवाई डिजाइनिंग के कस्टमाइजिशन के वीडियो इस चैनल पर अपलोड किये हैं वो यदि नहीं देखे हैं तो आ कि आपको इनवाईज पसंद आता है उस वीडियो के नीचे आप कमेंट करके अपना मेल आईडी दे दीजेगा आज के इस वीडियो में मैं लेकर आया हूँ आपके लिए एक और इनवाईज डिजाइनिंग का नया फर्मेट तो चलिए देखते हैं Friends, सबसे पहले हम देखते हैं कि हमारा ऑडिपोल् rains त्षेल से और उइखता है वह हमारे पास में किस तरह से शो होता है तो यहाँ पर दिखिए एक मेंड बेल ऑपन करके आपको बताता हूँ कि यहीफ कहुता है वो तो इसको हमने सषुरे माइजेशन किया है इसको changes किया है यहाँ पर देखिए friends एक मैंने TDL upload की थी यहाँ पर Tele invoice customization की इसी TDL में मैंने और changes किया है इस friends यहाँ पर देखिए यह जो video day इसको हमने changes किया है तो इसके अंदर अब consigny और consigny दोनों का नाम आएगा और इसका format भी काफी changes किया है तो चलिए देखते हैं जैसा कि मैं यहाँ पर आपको दिखा रहा हूँ कि जो टेली का by default invoice आता है वो इस तरह से हमारे पास में show होता है अब हमें हमारा customization load करना है टेली के इंदर तो वो कैसे load करते हैं यह मैंने मेरे काफी वीडियो में बता रखा है आपको कि मैं यहाँ पर आपको बता देता हूँ तो इसके लिए यहाँ पर देखिए जो हमारा customization की file है वो यहाँ पर रखी हुई है इसे हमें टेली के अंदर load करना है तो इसके लिए हम यहाँ पर last में click करेंगे backslash use करेंगे down arrow की प्रेस करेंगे और shift और home की की साहता से इस पूरे path को select कर लेंगे अब control C की साहता से इसे copy कर लेंगे अब आ जाते हैं हम टेली के अंदर यहाँ पर f12 करेंगे product and features में जाएंगे यहाँ पर manage local tdl में click करेंगे अब इस option को यह सकते हुए यहाँ पर हम वो file का path यहाँ पर control अल्टर B से paste कर देंगे और इसे आगे बढ़ते हुए इसे accept कर देते हैं तो यहाँ पर देखिए one of one tdl loaded मतलब जो हमारा customization का वो टेली के अंदर load हो चुका है तो अब देखते हैं हमारा format किस तरह से show होगा आई है तो इसके लिए friends एक bill open करता हुए और यहाँ पर आपको दिखाता हुए कि format में कैसा changes आया है तो यहाँ पर देखिए जो नया format है हमारा वो इस तरह से हमारे पास में शो होगा जैसा की पहले वीडियो में था जितने भी हमारी fields थी invoice number, invoice date, arrival की वह सभी यहाँ पर आ रही थी और यहाँ पर इस block में हमारे पास में customer का नाम आ रहा था बट उसमें क्या problem आ रही थी कि हमारे पास में consignee और consignee का नाम शो नहीं हो रहा था तो इसके लिए हमने उसी TDA में और customization किया है तो आपको इसके अंदर पूरी detail देखने को मिल जाईगी यहाँ पर consignee और consignee दोनों की नाम आ रहे हैं इसमें यदि आप bank detail add करना चाते हैं तो जिसे टेली में bank detail आप डालते हैं बेसा ही यहाँ पर आपको करना रहेगा तो इसके तुरू आप bank detail भी आप डाल सकते हैं तो और हमारे इस channel को subscribe कर लिजी like कर लिजी bell icon के ओपर click कर लिजी thanks for everything